सो हे गाईस वल्कम बैक टो माई टिप चार सो दूस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जियो एर फाइबर के निव ओफर के बारे में जो की टू इन वन ओफर है यह दूस्तो तो जैसा के आप हमारा थमने और टाइटल देखे होंगे कि जियो एर फाइबर के एक सेट बॉक्स के साथ दूसरे टीव में भी लाइब चैनल कैसे देखे है जी हाँ दोस्तो यह एक अभी जियो के तरब से लेटेस्ट अपडेट निकल करके सामने आ रहा जिसका मैं लाइब एक जामपल भी आप लोग को दिखाऊंगा आज की इस व दिखे होंगे या फिर आपको अधर यूटूब पर वीडियो भी बहुत सारे देखने को मिलेंगे जिसमें आपको यह इंफोर्मेशन बताया गया होगा कि अगर आप जियो एर फाइबर का क्नेक्शन लेते हैं तो जो आपको सेट आप बॉक्स दिया जाता है उसमें आपक किसी सेटब बॉक्स के साथ यानि कि अगर आपके पास जियो एर फाइबर का एक कनेक्शन है तो दूसरे टीम में भी वही सारे चैनल चला करके दिखाने वाला हूं लाइब हो भी वीडियो को अन तक दिखेगा तो चली वीडियो को ही स्टार्ट कर देगा तो दोस्तों दे और इसमें जो इसके चैनल से वह आप से लोग को पता है कि इसके चैनल की इस परकार से चलते हैं सब्से पहले हैं ऐहां पर एक पर किसी भी चीच को प्ले करके देख लेते हैं और ओके करने के बाद यहां पर हमारा डिजनी प्लस होट अस्टार यहां पर ओपन हो चुका है एंड जो दूस्ते इसका जो सेट अप है वो कंप्लेटली यहां पर देख सकते हैं प्ले हो रहा है इसको सबसे पहले थोड़ी सी भगा लेते हैं और यहां पर प्ले करने के बॉक्स का जरुवत पढ़ता था बड़ दोस्तों अब आपको दो सेटा बॉक्स का जरुवत बिल्कुल भी नई पढ़ने वाला है आप एक सेटा बॉक्स जियो एयर फैवर का एक कनेक्शन के साथ दो टीवी चला सकते हैं बस इसमें यही है कि आपका जो टीवी है वो एंड किए हम जो हमारा दूसरा टीवी है उसमें हम देखने वाले हैं कि किस परकार से हमारा Jio TV प्लस दोस्तों हम दुसरे वाले चलाने दोस्तो है पहले तक आपका वह सिर्फ आपका OTT सब्सक्रेब्स नीए जो छता था बट दोस्तोस्तो प्ले करके इसको देखते हैं और उसमें भी दिखाएंगे कि किस प्रकार से लाइब चैनल सारा चल रहा है यह हमारा दूसरा वाला टीवी दोस्तों और यह हमारा एका स्मार्ट टीवी है सो सबसे पहले इसमें हम अपना आज वाइफाई है उसे कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ प कर दिया गया यहाँ पर कनेक्टड है हमारा वाईफाई सो यहाँ पर बैक कर लेते हैं और बैक करने के बाद यहाँ पर हम देखने वाले कि इसमें किस परकार से जो टीवी प्लस से वह चलेगा सबसे पहले यहाँ पर प्लेयर स्टूर से आपको एक एप्लिकेशन करना होगा जियो टी प्लस जो कि मैंने अल्रेडी यहां पर कर लिया है देख सकते हैं यहां पर यह जियो टी प्लस अल्रेडी डाउलोड़ेड है जो कि यह सेटब बोक्स अगर चलाते हैं जियो का तो उसमें जियो के ही रिमोट से काम होता है बट यहाँ पर टीवी के रिमोट से भी सारा कुछ काम किया जा रहा है दोस्तों और यहाँ पर सबसे पहले प्ले कर लेते हैं यहाँ पर फॉर यू में जो OTT सस्क्रिप्शन दिया जाता है उसे यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर सारा इसका OTT सस्क्रिप्शन है वो सारा यहाँ पर सो कर रहा है जिस तरह से सेटब बॉक्स में सो करता है सो सबसे पहले डिजनी होटर स्टार यहाँ पर ओपन कर लेते हैं और कोई भी एक मूवी यहाँ पर प्ले कर लेत यहां पर इसमें आगे जो है यह चलने वाला है यह जो रिमोट है हमारा टीवी का ही रिमोट है और अगर जियो का जो सेट आप बोक्स रहता है उसका अलग रिमोट होता है तो यहां पर सबसे पहले हम इसे लॉग इन करने के बाद प्रोफाइल लॉग इन करने के बाद यहां स्क्रीन पर यहां पर भगाने के बाद फिर इसे प्ले करेंगे और इसे चलाने वारे हैं यहां पर कुछ इस परकार से इसे भगाने के बाद यहां पर देख सकते हैं यह थोड़ा सा यहां पर लोड लेने के बाद यहां पर इजली प्ले हो पा रहा है और यह जो रिमोट है हम सबसे परले उसे play कर लेते हैं, यहां पर जो digital TV सोब कर रहा है, digital TV मेधा करके और इसके जो live चैनल है, उसे भी हम लोग देख लेने वाल है, सबसे परले digital TV में नीचे आ करके यहां पर जो हमारा channel guideline है, यहां पर DIY channel guide and यहां पर news, music, spots, सारह कुछ दीया हुआ, सो यहां पर हम कोई भी एक news सबसे पहले open कर लेते हैं और यहां पर आज तक जो news है कि यहां पर यहां पर देख सकते हैं इजली यहां पर यह चल रहा है जिस तरह से हमारा setup box में सारा कुछ features था स्यम उसे तरह से यहां पर भी चल रहा है दूस्तो बीडाऊट सेटाब बॉक्स यहां पर जो हमारा अधर चैनल वगरा है उसे भी देख लेते हैं म्यूजिक स्पोर्ट्स जो भी सारा कुछ दिया हुआ सारा कुछ यहां पर लाइब आपको देखने को मिल रहा होगा सो कोई भी चैनल अभी हमें आप एक प्ले करेते हैं यह इंटरेटेनमेंट है और इंटरेटेनमेंट भी देख सकते हैं जो भी इसके चैनल से वो सारा कुछ इजली यहां पर दूस्तो अभी प्ले करने वाले हैं और यहें काफी बढ़िया फिचर स्टाल अगेया है जीयो के तरफ से काफी बढ़िया अप्डेट डाल दिया ग्या था कि आपको एडिश्नल सेत पक्सोद की जरुरत नहीं है लाइव दे रहा है यहांपे तो लाइब में प्रचार चल रहा इसलिए caveat आप इसका चाहरा फिचेर सेम उसी तरह से सेटपयब्के स्ट जिस परकार से दिए जाता है फीचर्स के हमारा 1966 इसमें लाए गया है है आपर हमारा सरा चेनल है बिलकुल जैसा देख करक rupees LEE की लगा हुआ है बिना सटाप में जो इसके सारे लाइब चैनल्स अगेरा दिये जाते हैं वो सारा कुछ आपको सेम यहां पर देखने को मिल रहा है सेटा बॉक्स की जैसा तो काफी बढ़िया फिचर्स जियो के तरब से इसमें अपडेट किया गया है एक चीज में यहां पर आपको बता दू कि अगर आप में आप इजली जो इसके सारे लाइब चैनल्स है उसे देख पाएंगे एंड जो इसके OTT सब्सक्रिप्सन है उसे भी देख पाएंगे बिना सेटाप बॉक्स के यह चीज आपको यहां पर ध्यार रखना है कि दूसरे टेवी स्मार्ट होना चाहिए उसमें वाइफाई के त्रू आपका जीओ टेवी प्लस को लॉगिन करना है इंफर्मेशन कैसे लेगे दोस्तों कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर कमेंट किजेगा एंड इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर किजेगा ताकि जो लोग भी जियो फाइब करनेक्शन लिये हुए है वो अप वियो बरे देंगे धन्यवाद